फिलिपियों के नाम पौलुस प्रेरित की पत्री चौथा अध्याए इसलिए हे मेरे प्रिय भाईयो जिन में मेरा जी लगा रहता है जो मेरे आनंद और मुकुठ हो, हे प्रिय भाईयो प्रभु में इसी प्रकार स्थिर रहो, मैं युओदिया को भी समझाता हूँ और सुन तुखे को भी, कि वे प्रभु में एक मन रहें, और हे सच्चे सहकर्मी मैं तुझ से भी बिंती करता हूँ कि तू उन स्त्रियों की सहायता कर, क्योंकि उन्होंने मेरे साथ सुसमचार फैलाने में कलेमेंस और मेरे उन और सहकर्मियों समेद परिश्रम किया, जिनके नाम ज प्रभू निकट है। प्रभू में बहुत आनन्दित हूँ। कि अब इतने दिनों के बाद तुम्हारा विचार मेरे विशे में फिर जागरत हुआ है। निश्चे तुम्हें आरंभ में भी इसी का विचार था पर तुम्हें अवसर ना मिला। यह नहीं कि मैं अपनी घटी के कारण यह कहता हूँ क्योंकि मैंने यह सीखा है कि जिस दशा में हूँ उसी में संतोश करूँ। मैं दीन होना भी जानता हूँ और बढ़ना भी जानता हूँ। हर एक बात और सब दशाओं में मैंने त्रप्त होना, भूका रहना और बढ़ना घटना सीखा है, जो मुझे सामर्थ देता है, उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ। तो भी तुमने भला किया कि मेरे कलेश में मेरे सहभागी हुए। और हे फिलिप्पियो, तुम आप भी जानते हो कि सुसमचार प्रचार के आरंभ में जब मैंने मकी दुनिया से कूछ किया, तब तुम्हें छोड और किसी मंडली ने लेने देने की विश्य में मेरी सहायता नहीं की। इसी प्रकार जब मैं थिसलूनिके में था, तब भी तुमने मेरी घटी पूरी करने के लिए एक बार क्या बरन दो बार कुछ भेजा था। यह नहीं कि मैं दान चाहता हूँ, परन तुम्हें ऐसा फल चाहता हूँ, जो तुम्हारे लाब के लिए बढ़ता वह तो सुगंध और ग्रहन करने के योग्य बलिदान है, जो परमेश्वर को भाता है। और मेरा परमेश्वर भी अपने उस धन के अनुसार, जो महिमा सहित मसही इश्यू में है, तुम्हारी हर एक घटी को पूरी करेगा। हमारे परमेश्वर और पिता की महिमा युगान होती रहे। आमीन। हर एक पवित्र जन को जो इश्यू मसी में हैं, नमस्कार कहो। जो भाई मेरे साथ हैं, तुम्हें नमस्कार कहते हैं। सब पवित्र लोग विशेश करके जो कैसर के घराने के हैं, तुमको नमस्कार कहते हैं। हमारे प्रभु इश्यू मसी का अनुग रहे तुम्हारी आत्मा के साथ रहे